क्यों इनकार कर रही हो कराची जाने से?
आप जानती हैं कि उस शहर से कितनी तल्ख यादें जुड़ी हैं मेरी। मैं ऐसी किसी जगह नहीं जाना चाहती जहाँ जहाँ मैंने अपनी ज़िंदगी का बदतरीन अरसा गुजारा हो।
नगीन, इंसान को अपने माजी में नहीं अपने हाल में जीना चाहिए। हारून ठीक कहता है तुम्हारे बारे में। तुम्हें कोई खुशी नहीं होती उसकी तरक्की को देख के। मैं देख रही हूँ कि कुछ दिनों से तुम्हारा रवैया बहुत बदला बदला सा लग रहा है।
हारून ने शिकायत की है आपसे मेरी।
मुझसे शिकायत नहीं करेगा तो किससे करेगा? हारून एक बहुत अच्छा लड़का है, तुमसे बहुत प्यार करता है। ऐसा शौहर तो ढूंढने से भी नहीं मिलता। और तुम क्या कर रही हो? अब तुम्हारी बचगाना जिद की वजह से वो दो लाख की नौकरी छोड़ के घर नहीं बैठ जाएगा। पागल मत बनो। और तुम दुनिया की वाहिद लड़की हो जिसके साथ धोखा हुआ है। बहुत सी लड़कियां इस फेज से गुजरती हैं, फिर अपनी नई जिंदगी में घर बसा के मुतमईन हो जाती हैं। तुम तो आगे बढ़ना ही नहीं चाहती, हमेशा पीछे पलट के देखती हो।
आप ही आप मेरा मवाजना दूसरी लड़कियों के साथ कैसे कर सकती हैं? उन सब के साथ वो नहीं होता जो मेरे साथ हुआ था। आपके लिए नसीहत करना बहुत आसान है, लेकिन जो मेरे साथ हुआ उसे भुलाना बिल्कुल आसान नहीं। जिस कर्ब और अजियत से मैं गुजर रही हूँ ये सिर्फ मैं ही जानती हूँ।
हारून ये बताओ भाई, तुम्हारी बीवी को अब क्या परेशानी है, है?
जी,
दो दिन से मुंह फुलाया हुआ कमरे में बंद होके बैठी है, ना किसी से बात कर रही है ना घर के किसी काम में दिलचस्पी ले रही है। ये अब तो उसे खुश होना चाहिए, इतनी अच्छी नौकरी लग रही है तुम्हारी। और तो और मैंने उसके लिए आसानी कर दी, घर के कामों के लिए मासी रख दी। शुक्र अदा करना चाहिए उसे, इतनी अच्छी नौकरी भला कहाँ मिलती है?
अम्मी भाभी ना ये शहर छोड़कर जाने में परेशान है बस।
हैं? क्या मतलब? क्या उसके अम्मा बाबा रहते हैं शहर में जो शहर छोड़ के जाने से उदास है?
अम्मी आप इतनी फिक्र क्यों कर रही हैं? मैं उसे मना लूंगा, बल्कि समझिए वो मान गई। आप लोग अपनी तैयारी करें भाई, मैंने टिकट्स बुक करा ली हुई हैं, फ्राइडे की हमारी फ्लाइट है।
सुनो, जो इतना सारा सामान है घर में हमारे, तो ये क्या हवाई जहाज में जाएगा? अरे टूट फूट नहीं जाएगा क्या?
नहीं, सामान ले जाने की क्या जरूरत है, ये सब जो पड़ा है ये तो कबाड़ है। बस जो जरूरी कपड़े होंगे या बहुत करीबी चीजें वो ले जाएंगे अपने साथ।
क्या मतलब है, यानी ये सामान नहीं जाएगा?
अरे मेरी प्यारी अम्मी, फर्निश्ड अपार्टमेंट मिल रहा है मुझे, फुली फर्निश्ड, और वो भी वहां के सबसे महंगे इलाके डिफेंस में।
तो क्या हम डिफेंस में रहेंगे? कितना मज़ा आएगा ना। मैं तो भाभी के साथ बड़े बड़े मॉल से शॉपिंग करूंगी। और अम्मी मुझे ना समंदर की सैर करने का इतना शौक है।
हाँ हाँ, तो तुम समंदर की सैर करना ना, आ, बल्कि एक काम करना, गाड़ी पकड़ा करना और सारा दिन अपनी भाभी के साथ घूमना फिरना, शॉपिंग करना।
तो क्या हमें गाड़ी भी मिलेगी?
हाँ, मुझे ऑफिस वालों ने बताया है कि जो लेटेस्ट मॉडल की गाड़ी आई है वो मुझे मिल रही है।
कितना मजा आएगा ना, हम सब गाड़ी में सैर करेंगे। वाओ।
ये वाओ शाओ नहीं बोलते हैं, माशाल्लाह बोलते हैं। अपनी नजर भी लग जाती है खुशियों को। और अब देखो ना, ये इस खुशी के मौके पे तुम्हारी बीवी को चाहिए ना हमारे साथ आके बैठे, चाय पिया, कुछ बना के ही ले आए, लेकिन नहीं, उसको तो फिक्र ही नहीं है। शौहर आया है, चाय पानी कुछ नहीं पूछती।
चलने ना। अच्छा अम्मी छोड़ दीजिए ना, आप अपना मूड क्यों खराब कर रही हैं? भाई खुशी का मौका है, हमारे हंसने के दिन वापस आ गए हैं, प्लीज एंजॉय करें इसको।
अरे जीते रहो मेरा बच्चा।
चाय पिए, चाय। और तुम भी सुनो, बिस्किट्स नहीं लेकर आई?
लेकर आती हूँ, खाएंगे?
हाँ जाओ। तो ये है जी आप लोगों का घर,
कितना प्यारा घर है भाई।
है ना?
मेरा कमरा कौन सा है?
तुम्हारा ये वाला कमरा है भाई।
ये वाला कमरा।
बड़ी बेसब्री लड़की है, भाई को कोई सांस तो लेने दे।
अरे अम्मी क्या हो गया भाई, अपना कमरा देख रही है, देख लेने थे। अच्छा आप अपना देखिए ना, ये आपका एरिया, यहाँ पे है किचन और उसके साथ है मास्टर बेड,
हारून
भाई मुझे ये कमरा नहीं चाहिए, मुझे बड़ा कमरा चाहिए जिसमें बालकनी हो।
है ना, ड्राइंग रूम। क्यों? अरे तुम सबसे छोटी हो, तुम्हें यही कमरा मिलेगा, ज्यादा टी टी पापा करने की जरूरत नहीं है। अभी फिलहाल मुझे भाभी को उनका कमरा दिखाने दो, चुप करके वहां जाओ। आइए। तुम खुश हो नगीन?
मैं तो तब भी खुश थी और अब भी खुश हूँ।
जानती हो नगीन, सब कुछ बिल्कुल वैसा होता जा रहा है जैसे मैंने तसव्वुर किया था। एक अच्छा खूबसूरत सा घर, एक अच्छी सी गाड़ी, लाखों रुपए की सैलरी और तुम्हारा साथ।
आज अल्लाह ताला ने मेरी सारी ख्वाहिशात पूरी कर दी हैं, सब कुछ है मेरे पास। और मैंने हमेशा से यही सोचा था कि तुम्हें दुनिया की सारी खुशी, सारी आसाइशें दूंगा।
लेकिन रुपया पैसा तो सब कुछ नहीं होता ना। पैसों से खुशियां तो नहीं खरीदी जाती। अगर दिल में सुकून और इत्मीनान ना हो तो पैसे किसी काम के नहीं होते।
अच्छा, लेकिन मुझे तो लगता है कि अगर इंसान के पास दिल का सुकून और इत्मीनान हो, उसके बावजूद पैसे तो चाहिए होते हैं, क्योंकि पैसे से आप दुनिया की बाकी हर चीज़ खरीद सकते हैं, नहीं?
ये आपकी सोच होगी, मेरी सोच नहीं है। अगर आप मुझे ये सारी चीज़ें नहीं भी देंगे ना, तब भी आपके लिए मेरे दिल में मोहब्बत और इज्जत कभी कम नहीं होगी।
तुम जानती हो मैं अल्लाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ जो उसने तुम जैसी बीवी दी मुझे। तुमने मेरा हाथ उस दिन थामा था जब मेरे पास कुछ भी नहीं था। ये आज जो सब कुछ हमारे पास है, उसके पीछे कहीं ना कहीं तुम्हारा सब्र और तुम्हारी दुआएं शामिल हैं। तुम मेरे लिए बहुत लकी साबित हुई हो और मुझे यकीन है जब भी अल्लाह ताला हमें औलाद की नेमत से नवाजेगा ना, तो वो भी खुशकिस्मती के दरवाजे खोल देगी हम पर, इंशाअल्लाह। बस खुश रहा करो।
यस।
मैं come in sir?
Haroon, आओ आओ आओ। Welcome to our Karachi office.
Thank you sir.
कैसे हो?
बिल्कुल ठीक sir।
Please have a seat, आओ। So how was your first day?
Sir बहुत अच्छा था, बहुत बहुत शानदार। ऑफिस का एनवायरनमेंट इतना प्रोफेशनल है कि मुझे बिल्कुल भी एहसास नहीं हुआ मैं किसी नई जगह पर काम करने आया।
फैमिली सेटल हो गई है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई?
अच्छे से सेटल हो गए हैं सर, बहुत खुश हैं सब के सब। Thank you so much sir for everything.
नहीं, कोई बात नहीं यार। गाड़ी के लिए मैंने एच आर डिपार्टमेंट को बोल दिया है, एक आध हफ्ते में गाड़ी भी आ जाएगी आपकी।
Sir thank you sir, बहुत शुक्रिया आपका।
अरे नहीं यार, शुक्रिया की क्या बात है। हमारी कंपनी में एम्प्लॉयज़ को उनकी डेजिग्नेशन के हिसाब से फैसिलिटीज़ दी जाती हैं।
फिर आप तो इस चैनल के ब्रांच हेड हैं। इतनी बड़ी पोस्ट के लिए आपका एक्सपीरियंस तो काफ़ी नहीं था, लेकिन आपकी लगन और आपकी काबिलियत देखकर मैंने आपको इस पोस्ट के लिए हायर किया है।
सर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरूंगा सर, आपको बिल्कुल मायूस नहीं करूंगा। मैं मैं दिल लगा कर काम करूंगा सर, दिन रात एक करके।
हाँ, मुझे यकीन है। That's why I hired you. और बताओ, अपार्टमेंट कैसा लगा?
सर बहुत अच्छा है, फैंटास्टिक।
हम्म, फैमिली को पसंद आया आपकी?
फैमिली वो लोग तो बहुत खुश हैं। मेरी वाइफ, उसको बहुत अच्छा लगा, बहुत तारीफ़ कर रही थी, और मेरी वालदा तो आपको बहुत दुआएं दे रही थी sir.
Nice, I like your watch.
Thank you sir, thank you so much.
किसने दिए ये?
सर ये आ, किसी बहुत स्पेशल ने गिफ्ट किया सर।
अच्छा,
मेरी वाइफ ने। मेरी बर्थडे पर उसने मुझे ये एज अ गिफ्ट दी थी और it's it's really special for me.
हम्म, लगता है आप अपनी वाइफ से बहुत मोहब्बत करते हैं।
सर सच कहूँ तो शायद जितनी मोहब्बत मैं उससे करता हूँ वो मुझसे उससे कहीं ज़्यादा मोहब्बत करती है।
लव मैरिज थी आपकी?
जी sir, purely love marriage. Sir बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी थी हमारी, कभी वक्त मिलेगा तो आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन सर जिस तरह फिल्म्स में एंड हमेशा परफेक्ट होता है ना, वैसे ही हमारा रिलेशनशिप भी है बिल्कुल परफेक्ट। बहुत खुश हैं हम दोनों एक साथ। मेरी वाइफ बहुत ख्याल रखती हैं मेरा, और मेरी वाइफ के आने के बाद मेरी किस्मत के सितारे भी खुल गए सर। मेरी वालदा बहुत दुआएं देती हैं उसे। और I am really sorry sir, काम की बात करने आया था और मैं सर आपको बुरा लगा है तो मैं।
हम्म, अरे नहीं यार, बुरा क्यों लगेगा, इतनी अच्छी बातें कर रहे हैं आप, इतनी तारीफें कर दी तुमने अपनी फैमिली की यार, अब एक मुलाकात तो बनती है।
Why not sir, sure, ये तो बहुत अच्छा हो जाएगा सर। आपको डिनर पे इनवाइट करते हैं ना अपने घर, आप ज़रूर आइएगा। मेरी वालदा, मेरी वाइफ बहुत खुश होंगी आपसे मिलकर, और मेरी वाइफ बहुत अच्छा खाना बनाती हैं।
अगर तुम इतना इंसिस्ट कर रहे हो यार तो ज़रूर आएंगे तुम्हारी बीवी के हाथ का बना खाना खाने। लेकिन अभी नहीं, आजकल थोड़ा बिज़ी हूँ, जैसे ही फ्री होता हूँ कामों से तो ज़रूर चक्कर लगाऊंगा। लेकिन उससे पहले यार मैं इस चैनल के लॉन्च होने की खुशी में एक पार्टी दे रहा हूँ। मैं चाहूँगा कि तुम अपनी वाइफ के साथ आओ वहाँ, इंतज़ार करूँगा मैं।
श्योर श्योर श्योर, बिल्कुल सर। सर ये कुछ डॉक्यूमेंट्स थे, आ, ये मैं चाह रहा था आप देख लें, मैंने इन पर थोड़ा सा काम किया।
यहाँ कहते हैं वो।
भाई आप हम सबको कराची की सैर कब करवाने लेकर जा रहे हैं?
हम्म अरे यार रिदा, अभी नई नई नौकरी लगी है मेरी, थोड़ा वक्त लगेगा ना मुझे सेटल होने में। तुम एक काम करो ना, तब तक अपनी भाभी के साथ घूमो फिरो।
हाँ, जैसे अम्मी तो मुझे भाभी के साथ अकेले घूमने फिरने देंगी ना।
अरे क्यों नहीं घूमने फिरने देंगी, नए शहर में आए हो, इतना कुछ एक्सप्लोर करना है तुम लोगों ने, घूमो फिरो, ऐयाशी करो यार,
thank you so much भाई, आप इस दुनिया के ना सबसे अच्छे भाई हैं।
है ना?
हाँ अच्छा, आपने बताया था कि आपके बॉस ने इस वीकेंड पे कोई पार्टी रखी है और हम सबको इनवाइट किया है।
सबको।
हाँ,
आ, मुझे लगता है कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, क्योंकि बॉस ने जिस पार्टी में हमें इनवाइट किया है वो सिर्फ मिस्टर एंड मिसेस के लिए है, तो सिर्फ तुम्हारी भाभी और मैं जाएंगे।
ये क्या बात हुई भाई, मैं इतनी एक्साइटेड थी आपकी ऑफिशियल पार्टी में जाने के लिए।
अरे यार ऑफिशियल पार्टी मेरी है, तुम किस बात पे इतनी एक्साइटेड हो गई हो?
भाभी प्लीज आप मुझे भी साथ ले गए ना प्लीज।
अब हारून ले जाना इसको साथ, वैसे भी मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं।
एक मिनट एक मिनट, तुम्हारी तबीयत को क्या हो गया? तुम प्लीज, मुझे कोई एक्सक्यूजेस नहीं चाहिए प्लीज, मैं और तुम एक साथ जाएंगे ना यार, प्लीज ना, प्लीज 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 यार।
और मैं
you shut up, तुम प्लीज मुझे तंग नहीं करो, तुम्हारी वजह से हो रहा है ये सब कुछ अब।
नहीं भाई, आप मुझसे वादा करें कि आप हमें कराची की सैर करवाने लेकर जाएंगे।
तौबा है भाई, हो जाएगी कराची की सैर भी। क्या हो गया है तुम्हें? भाई को सेटल तो होने दो ऑफिस में, इतनी जल्दी क्या है?
जी नहीं, भाई ने सिर्फ हमें कराची की सैर नहीं करवानी, बल्कि पहली सैलरी मिलते ही मुझे और भाभी को शॉपिंग करवाने भी लेकर जाना।
खबरदार खबरदार जो तुम इस निकम्मी को लेके गए होगे किसी महंगे मॉल में, दिमाग खराब हो गया इसका तो।
अरे अम्मी जी क्या हो गया है, कहने दें उसे, मुझे नहीं कहेगी तो और किसे कहेगी ये चुड़ैल। चलो चुड़ैल अब खाना खाओ, मेरा दिमाग तो तुमने खाते ही रहना है।
अम्मी को तो बस मेरी हर बात पे एतराज़ होने लगा। इतनी मुश्किलों से हमारे अच्छे दिन आए हैं और आप हर वक्त।
हाँ तो अच्छे दिन आए हैं, मेरी दिन रात की दुआ और मेरे बच्चे की दिन रात की मेहनत से अल्लाह ताला ने आज इसको ये तरक्की दी है। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला मेरे बच्चे को नजरे बद से बचाए और लंबी उम्र करे। बहुत सब्र किया है इसने भी और मैंने भी, तभी तो अल्लाह ताला ने आज हमें ये सिला दी है। और खबरदार जो तुमने भाई की तरक्की का कोई ढंडोरा पीटा होगा सहेलियों में या किसी रिश्तेदार में, या फिर ये बताया कि इसको कंपनी से कोई अपार्टमेंट और नई गाड़ी मिली है, समझी?
मुझे क्या ज़रूरत है ये सब कुछ बताने की, बल्कि आपने ही पूरे ख़ानदान में फ़ोन करके भाई की जॉब के बारे में बताया।
हारून यकीन करो, मैंने तो बस सिर्फ मिठाई भेजी थी रिश्तेदारों के यहाँ, पड़ोसियों के यहाँ, और एक दो को फोन करके ये कहा था कि हम कराची शिफ्ट हो रहे हैं बस।
अच्छा ना अम्मी जी, क्या हो गया आपको, रिलैक्स करें, इतना गुस्सा क्यों करें, खाना खाएं।
बड़े मस्के लग रहे हैं भाई आज अम्मा को।
मस्के नहीं लगा रहा हूँ आज, दरअसल बहुत अरसे के बाद हम सब एक साथ इतने खुश हैं, और सबसे ज़्यादा खुशी मुझे आपको देखकर हो रही है। बस ऐसे ही मुस्कुराती रहा करें, बहुत अच्छी लगती हैं आप।
खुश रहो बेटा।
क्या चाहिए तुम्हें चुड़ैल?
बस खबरदार जो अब शॉपिंग की रट लगाई होगी, खाना खाओ।
सैर करवाने तो लेकर जाएंगे ना?
शॉपिंग भी करवा दूंगा, चुप कर जाओ।
डन।
ये घर में इतना सन्नाटा क्यों है? सारे मुलाजमीन कहाँ हैं और चची जान कहाँ है?
बेगम साहिबा तो एक हफ्ता पहले ही मुल्क से बाहर चली गई हैं।
मुल्क से बाहर गई हैं? कहाँ गई हैं? और रामीन कहाँ है? रामीन
रामीन बीबी भी उनके साथ ही गई हैं।
साथ लेकर गई हैं? कहाँ गई हैं? कितने अरसे के लिए गई हैं?
वो लंबे अरसे के लिए गई हैं या शायद हमेशा के लिए गई हैं। जाते जाते सारे मुलाजमीन को फारिग किया है उन्होंने और मुझे हवेली की देखभाल के लिए रखा है और दो चौकीदार गेट पर हैं, बाकी सबकी छुट्टी कर दी उन्होंने। मैं आपके लिए चाय लेकर आती हूँ।
मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि रामीन को अपनी कस्टडी में कर लो, मगर तुमने देर कर दी। पाकिस्तान आकर जो सबसे पहले तुम्हें काम करना चाहिए था वो तुमने नहीं किया। तुम्हारे सर पर जो नगीन की मोहब्बत का भूत सवार था ना, पाकिस्तान आते ही तुम उसको ढूंढने के चक्करों में लगे।
बिल्कुल ठीक कह रहे हो तुम। ये सब कुछ नगीन की वजह से ही हुआ है। मेरी ज़िंदगी में जितनी नाकामियां हैं, जितने मसाइल हैं, सबके जिम्मेदार सिर्फ नगीन ही है। पहले उसकी मोहब्बत के चक्कर में मैंने अपनी इज्जत ख़राब की, चचा जान का सियासी करियर तबाह किया और फिर एक एक करके मैंने अपनों को खो दिया। पहले चचा जान, फिर नरमीन और फिर बीजान। बीजान जो मेरा सब कुछ थी, वो मुझसे नाराज़ होकर इस दुनिया से चली गई।
और जिस तरह गई है मैं उस कर्ब को कभी भुला नहीं सकता।
ठीक कह रहे हो तुम, उस लड़की ने तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। एक बेटी थी तुमसे, वो भी हमेशा के लिए छीन ली। क्या करोगे अब तुम सुल्तान? किसके सहारे ये ज़िंदगी गुजारोगे? मेरी मान तो दोबारा शादी कर।
आजकल यही सोच रहा हूँ मैं यार।
Thank God यार कि तुमने ये डिसीजन तो लिया। I am sure तुम्हारी ज़िंदगी में लड़कियों की कमी नहीं होगी, मगर फिर भी कोई है तुम्हारी नज़र में लड़की या?
हाँ लड़की तो है, लेकिन एक छोटा सा मसला है।
क्या मसला है?
वो लड़की शादीशुदा है और अपने शौहर से बहुत मोहब्बत करती है।
Nageen की बात कर रहे हो ना तुम? तेरी सुई आज भी वहीं अटकी हुई है। मैं तुझे समझा समझा के थक गया हूँ सुल्तान। एक जिंदगी मिली है यार, क्यों कर रहा है तू अपने साथ ऐसा? मेरी बात मान, थोड़ी देर के लिए अपने दिल से सोचना बंद कर और अपने दिमाग से सोचना शुरू कर।
इस बार मैंने दिमाग से सोचकर ही फैसला किया है। मुझे जितने जख्म लगे हैं वो Nageen ने दिए ना मुझे, अब उन पर मरहम भी वही लगाएगी। मेरी बर्बादी की जिम्मेदार Nageen है। अब मेरी वीरान जिंदगी में खुशियों के रंग भी वही भरेगी। वो मुझे ज़रूर मिलेगी। उसको पाने के लिए मैं हर हद तक जाऊंगा।
क्या कर रही हैं? पार्टी के लिए ड्रेस सेलेक्ट कर रही हैं क्या?
हाँ यार, कुछ समझ ही नहीं आ रहा क्या पहनूं।
um, नहीं, ये वाला ड्रेस पहने ना जो भाई ने गिफ्ट किया था, ये तो बहुत अच्छा है।
यार बहुत फॉर्मल हो जाएगा, मैंने सोचा ये ब्लैक वाला पहनूं।
अरे नहीं भाभी, बिल्कुल फॉर्मल नहीं होगा, ये बहुत अच्छा लगेगा। इसके साथ ही ना मैचिंग इयररिंग्स भी है मेरे पास, हाई हील्स पहनेंगे बहुत अच्छी लगेंगी, प्रॉमिस।
ठीक है ये चलो
ठीक है?
अरे वाह, बहुत अच्छी लग रही हो, खूबसूरत लग रही हो। आज एहसास हो रहा है कि कितना लकी हूँ कि मेरी तुमसे शादी हुई। सुनो, वो वाले इयररिंग्स पहन लो ना जो मैंने तुम्हें तुम्हारे बर्थडे पे गिफ्ट किए थे, अच्छे लगेंगे वो।
ठीक है, लेकिन आपने ये तो नहीं बताया कि ये ड्रेस मुझ पे कैसा लग रहा है
हम्म
जो आपने मुझे सरप्राइज गिफ्ट किया है।
मैंने? लेकिन ये ये ड्रेस मैंने तो तुम्हें गिफ्ट नहीं किया।
मजाक मत करें, मुझे पता ही है आपने मुझे गिफ्ट किया है और मुझे बहुत पसंद है।
पागल हो गई हो क्या? मैं मैं क्यों भिजवाऊंगा? और अगर मैंने तुम्हें गिफ्ट किया होता तो मुझे याद होता, तुम्हें दिया हुआ हर तोहफा मुझे याद रहता है।
हारून, मुझे अच्छी तरह पता है कि एक आदमी आया था जो ये ड्रेस और रिस्ट वॉच दे के गया था रिदा को, बल्कि बाकायदा मेरा नाम लेके दे के गया था।
कौन सी रिस्ट वॉच? ये वाली?
हाँ, यही तो है।
ये कैसी बातें कर रही हो? तुमने खुद तो मुझसे कहा था कि तुम सेविंग्स कर रही हो मेरे लिए रिस्ट वॉच खरीदने के लिए।
मैं पैसे जमा कर रही थी, इनफैक्ट मैं लेने भी गई थी, लेकिन बहुत एक्सपेंसिव थी, मेरी रेंज में नहीं आ रही थी, तो मैं वापस आ गई।
तो फिर ये किसने दी है? मुझे लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो रहा है। क्या हो गया आजकल, कुछ ज्यादा स्ट्रेस तो नहीं ले रही हो ना?
नहीं हारून, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
भाभी आप अभी तक तैयार? अरे आप तो बहुत प्यारी लग रही हैं। भाई आपकी चॉइस वाकई बहुत अच्छी है।
है ना? अच्छा सुनो, प्लीज there हो रही है, मेरी टाई जल्दी से लेके बाहर आ जाओ, निकले। हाँ
जाए ना भाभी, देर हो रही है आपको। भाभी आप ठीक तो हैं ना? काफ़ी दिनों से बहुत परेशान लग रही हैं। आपके और भाई के बीच झगड़ा चल रहा है क्या?
नहीं रिदा, ये ड्रेस तुम्हें किसने दिया था? मतलब हारून तो कह रहे हैं कि वो।
जाए।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to our opening ceremony. कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर आके? uh, मतलब आप क्या एक्सपेक्ट करिए हमारे चैनल से? So much, thank you, enjoy the party. Welcome welcome Mister and Missus Haroon. कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर आके?
आ, आ, एक ख्वाब था जो बहुत साल पहले कभी मैंने देखा था, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आज वो ख्वाब पूरा हो गया है। और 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 उसमें सबसे अच्छी और ज़रूरी बात यह है कि मेरी लाइफ पार्टनर, मेरी सपोर्ट मेरे साथ है आज।
uh, आप इस चैनल के ब्यूरो चीफ हैं, तो आपकी प्रोग्रामिंग के हवाले से मुझे ज़रा बताएंगे?
जी, प्रोग्रामिंग हमारी बहुत डाइवर्सिफाइड है। हमने आ, आ, हर किस्म की ऑडियंस को केटर करने के लिए प्रोग्रामिंग को डिज़ाइन किया है, जिसमें यूथ भी इन्वॉल्व है, जिसमें पब्लिक इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा है। हम बहुत से नए न्यूज़ एंकर्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। So I am sure channel अभी ऑन एयर जब जाएगा तो लोगों को प्रोग्रामिंग बहुत अच्छी लगेगी।
अच्छा, जो इस चैनल के सी ई ओ हैं, उनके विजन के हवाले से मुझे कुछ डिस्क्राइब आप करें।
What a man. मेरी इंस्पिरेशन है वो, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि वो मेरे गुरु हैं तो यही सच होगा। जिस तरह उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी, मुझ पर ट्रस्ट किया, ये किसी बड़े आदमी का ही काम हो सकता है। सो, मैं आज ये वादा करना चाहूँगा इस चैनल के लॉन्च के दिन के मैं I will never let him down.
Okay, thank you so much. Enjoy the party.
Thank you, thank you so much.
अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to Durrani Enterprises and Rameen Media Group. जैसे कि आप सब जानते हैं, दुरानी इंटरप्राइजेस को बीस साल हो चुके हैं। बीसवीं एनिवर्सरी के इस मौके पे पाकिस्तान के सबसे बड़े चैनल की लॉन्चिंग की गई है। इसी सिलसिले में चैनल के तमाम मेंबरान और उनकी फैमिली के लिए इस तकरीब को सजाया गया है। तकरीब का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टेज पे दावत देना चाहूँगी हमारी कंपनी के सी ई ओ और एम डी मिस्टर सुल्तान दुर्रानी को।
Thank you, thank you everyone, thank you very much. Good evening everyone, I hope you guys are having a great time here. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज हमारी इस कंपनी को पूरे बीस साल हो गए हैं। दुरानी एंटरप्राइज एक ऐसा नाम है जिसने कंस्ट्रक्शंस, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और होटलिंग के शोबों में अपना नाम पैदा किया और उसके बाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा मीडिया हाउस लॉन्च किया है।
ये मेरा ख्वाब था और इसके साथ साथ ये मेरा वादा था जो मैंने अपने मरहूम चचा से किया था। इसे आज मैंने पाया तकमील तक पहुंचाया है, इसलिए मैं आज बहुत खुश हूं। पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े कंपेटिटर्स होने के बावजूद हमने हिम्मत नहीं हारी। हमने पाकिस्तान का सबसे बड़ा मीडिया हाउस लॉन्च किया है। मुझे ये बताते हुए बहुत फ़ख्र महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के तमाम नामवर न्यूज़ एंकर हमारे चैनल में शामिल हो चुके हैं। हमारे इस नए सफ़र में शामिल हैं इफ्तिखार हाशमी साहब, अदनान बुखारी, रुबीना जलाल साहिबा। तीनों ही बहुत मेहनती, बहुत ही टैलेंटेड सहाफ़ी हैं। प्लीज़ have a seat, बैठिएगा। इसके अलावा एक और नाम है जिसका मैं जिक्र यहाँ ज़रूर करना चाहूँगा, वो है हारून मलिक। हमारे हेड ऑफिस के ब्यूरो चीफ हैं। बहुत ही मेहनती, बहुत ही दयानतदार है। हम उम्मीद करते हैं कि आप भी इसी दयानतदारी के साथ, ऐसी ही मेहनत के साथ हमारे चैनल को चार चांद लगाएंगे। प्लीज़ तशरीफ रखिएगा। सुल्तान दुर्रानी नाम है मेरा। तुम जैसी मामूली लड़की की भी कोई इज्जत होती है क्या? और तुम में ऐसे कौन से सुरखाब के पर लगे भाई कि तुम सारी दुनिया के सामने मेरे ऊपर तमाचा मारोगी और मैं तुमसे शादी करूंगी? इसके अलावा एक और नाम है जिसका मैं जिक्र यहाँ जरूर करना चाहूंगा। ये मेरा ऑफिस है, यहाँ मेरी एक आवाज पर मेरे गार्ड तुम्हें यहाँ से उठा के बाहर फेंक देंगे।
वो है हारून मलिक।
हमारे हेड ऑफिस के ब्यूरो चीफ हैं, बहुत ही मेहनती, बहुत ही दयानतदार है। हम उम्मीद करते हैं कि आप भी इसी दयानतदारी के साथ, ऐसी ही मेहनत के साथ हमारे चैनल को चार चांद लगाएं।
Nageen, क्या हुआ तुम्हें?
मैं
क्या हुआ नगीन, इतनी परेशान, इतनी कंफ्यूज क्यों हो?
बहुत देर हो गई ना हारून, घर चलते हैं।
घर चलते? कैसी बातें कर रही हो तुम नगीन? तुमने देखा नहीं, इतनी बड़ी पार्टी है, बॉस ने कितना अप्रिशिएट किया मुझे, ऐसे कैसे जा सकते हैं हम?
यहाँ यहाँ बहुत शोर है, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है।
नगीन अभी तो अभी पार्टी स्टार्ट हुई है, तुम तुम बाकियों को देखो, सब दोस्त अपनी बीवियों के साथ आए हुए हैं, सब लोग कितना घुल मिल रहे हैं आपस में, और हम यहाँ पर डिनर भी लग गया है, डिनर करके उसके बाद चलें।
अच्छा आप आप डिनर कर लें, मैं आपका यहाँ पे वेट कर लेती हूँ।
अच्छा ठीक है, मैं लोगों को बता कर आ जाता हूँ कि हम जा रहे हैं, तुम घबराओ नहीं। हाँ, बस दो मिनट यहाँ वेट कर लो, मैं आप।
मिसेस हारून, क्या हाल है आपके? अरे वो तो अपने दोस्तों के साथ डिनर एंजॉय करने चला गया, आपको यहाँ छोड़ गया क्या? नहीं एक मिनट, आप यहाँ जानबूझ के रुकिए ना, क्योंकि आप चाहती थी कि आपको अकेले में मुझसे बात करने का टाइम मिले, ऐसा ही है?
मैं आपसे क्यों बात करूँगी, चले जाएं यहाँ से।
<laughs> कैसी बातें कर रही हैं आप? आप मुझे मेरी ही पार्टी से जाने के लिए कह रही हैं? जानती हैं मैं कौन हूँ? सुल्तान दुर्रानी, इस कंपनी का सी ई ओ हूँ, और आपके हस्बैंड जो हैं वो मेरे पास जॉब करते हैं, शायद उन्होंने बताया नहीं आपको अभी तक। पार्टी कैसी लगी आपको? डिनर किया आपने?
जी नहीं,
क्यों, मुझे देख के भूख तो नहीं उड़ गई आपकी?
आपको देख के भूख क्यों उड़ेगी, मैं आपको जानती तक नहीं।
अच्छा, तो आप मुझे जानती नहीं हैं, भूल गई हैं। हाँ, अभी याद दिलाता हूँ।
<laughs> Nageen कैसी बातें कर रही हो तुम? सोच भी नहीं सकती कि मैंने तुम्हें पांच साल कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा है। पूछोगी नहीं मैंने पांच साल कैसे गुजारे तुम्हारे बगैर।
आप जाएंगे यहाँ से या मैं जाऊं?
बहुत प्यारी लग रही हो, ये ड्रेस तुम पे बहुत सूट कर रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे तुम्हारे लिए ही बनाया गया है। तुम सोच रही होगी अचानक मैं आपसे तुम पर कैसे आ गया। पुराने दोस्तों के साथ तकल्लुफाना अंदाज में बात करना मुझे पसंद नहीं है, और फिर मैं तो तुम्हारा दोस्त था भी नहीं, मैं तो कुछ खास था ना तुम्हारे लिए, या फिर यूं कहूं कि आज भी हूं। तभी तो मेरा गिफ्ट किया हुआ ड्रेस पहनकर तुम मेरी पार्टी में आई हो।
अगर मुझे पता होता कि ये ड्रेस आपने भिजवाया है तो मैं इसे उसी वक्त आग लगा देती।
लगा ही ना देती तुम, झूठ बोल रही हो। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि मुझे याद है तुम मेरे सारे गिफ्ट्स अपने पास संभाल के रखती थी ना, मुझसे कहती थी नहीं सुल्तान ने दिए हैं, मैं इन्हें अपने सीने से लगा के रखूंगी हमेशा। याद है तुम्हें? शायद यही वजह है कि मेरे दिल से तुम्हारी मोहब्बत आज तक कम नहीं हुई है।
चले जाएं, चले जाएं यहाँ से, वरना मैं शोर मचा दूंगी।
मचा लो शोर, पाँच साल पहले भी तो तुमने शोर ही मचाया था, लेकिन उसका खुमियाजा भुगता था फिर, याद है तुम्हें? ऐसी गलती करना भी नहीं। तुम मुझे क्यों गुस्सा दिला रही हो? इतने दिनों के बाद मिली हो आज, ये बातें करने के लिए मिली हो?
आखिर आप चाहते क्या हैं?
एक बात, एक बार मेरी बात गौर से सुन लो तुम। नगीन, मैं अपनी गलतियों का अजाला चाहता हूँ, तुमसे शादी करना चाहता हूँ।